तो ही दोस्तों, अगर आपके भी muli ke parathe ठीक से फूलते नहीं हैं या फिर फट जाते हैं या फीलिंग्स अच्छे से नहीं हो पाती, गोल गोल नहीं बनते हैं, सॉफ्ट नहीं बनते हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा से पूरा ज़रूर देख लें। आपकी सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन यहाँ मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग रेसिपी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले मूली को ले लेना है धोकर और हम इसे छील लेंगे। छिलकों को अच्छे से उतार लेंगे, छिलकों को हमें फेंक देना है और मूली को कुछ इस तरह से देखिए एकदम अच्छे से साफ़ हो गई है, छिलकों को हटा दिया है। तो अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो ग्रेटर में इसे अच्छे से कद्दूकस कर लेते हैं। एक मोटा वाला होता है और एक पतला होता है। तो कोशिश करें आप पतले वाले ग्रेटर से ही इसे अच्छे से कद्दूकस कर लें। सारी मूली को कद्दूकस करने के बाद हमें करीबन एक छोटा चम्मच इसमें नमक डाल देना है और इसे हमें आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। नमक डालने से मूली से इसका पानी अलग हो जाएगा, तो करीबन करीबन आधा घंटे के लिए आप इसे ज़रूर छोड़ दें। तो नमक मिलाकर आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं और तब तक मसाले की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर चार से पाँच लहसुन की कलियों को, आधा इंच अदरक के टुकड़े को और दो hari mirch को मैंने कूट कर ले लिया है। और फिर आटे में मैंने डाल दिया है नमक और थोड़ा सा तेल। एक छोटा चम्मच तेल डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे और इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। पहले नमक और तेल को अच्छे से हाथों से मसल कर मिला लेते हैं। मोयन करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा तेल डालकर इसे मिला लेना है। तेल आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एकदम सॉफ्ट डो तैयार करना है। जैसे रोटी वगैरह बनाते हैं उससे थोड़ा डो पतला होना चाहिए। तो हाथ हाथों से अच्छे से मसलते हुए इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। देखिए कुछ इस तरह से काफ़ी आसानी से हो जाता है। देखिए काफ़ी सॉफ्ट डो तैयार हुआ है। जब आटे का डो तैयार हो जाए, थोड़ा सा तेल लगाकर आटे को ढककर साइड में रख देते हैं और फिलिंग्स की तैयारी कर लेते हैं। आधा घंटा हो गया है। देखिए मूली से काफ़ी पानी अलग हो गया है। देखिए कुछ इस तरह से पानी अलग हो गया है। तो हमें क्या करना है, इसकी पानी को एकदम अलग कर देना है। इससे क्या होता है, हमारे जो पराठे होंगे बिल्कुल फटेंगे नहीं और मूली भी नमक डालने की वजह से काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। तो इस तरह से कपड़े में ऊपर से कपड़ा लगाकर इसे इस तरह से टर्न कर देंगे और हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से प्रेस करते हुए सारे पानी को निकाल देंगे। इससे मूली का कड़वापन निकल जाता है। मूली भी काफ़ी नमक की वजह से सॉफ्ट हो जाती है, तो इसे स्टीम करने की, भूनने की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। देखिए कुछ इस तरह से हम प्रेस करते हुए सारा पानी इसका अलग कर लेते हैं। मूली का कड़वापन दूर हो जाता है और खाकर कोई कह नहीं सकता कि आपने muli ke parathe बनाए हैं। तो इस तरह सारा पानी अलग हो गया है। देखिए हमारा मूली कितना ज़्यादा दिख रहा था, अभी हमें कम दिख रहा है, पर ऐसा नहीं है, हम इसे तोड़ लेते हैं। तो कुछ इस तरह से तोड़ लेंगे, अलग कर लेंगे, सारे रेसे अलग हो जाएंगे मूली के जो हमने कद्दूकस करके लिए थे। और अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ मसालों को भी मिला देंगे जिससे हमारा मिक्सचर काफ़ी चटपटा बन जाए। तो फीलिंग्स के लिए हम कुछ मसालों को लेंगे।
मसालों में सबसे पहले हमें ले लेना है एक छोटा चम्मच से भी कम हल्दी का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया का पाउडर, एक छोटा चम्मच garam masala पाउडर और दो छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे chat masala पाउडर ले लिया है। दो छोटे चम्मच से भी कम ajwayan लिया है और adrak, lahsun और hari mirch को जो हमने कूट कर लिया था, सारी चीज़ों को एक साथ इसमें डाल देना है। एक चौथाई मैंने नींबू को भी काट कर लिया था, पर इसका हमें रस लेना है तो इस तरह से हम निचोड़ लेंगे नींबू, इसके इसके अंदर इसमें चटपटा स्वाद आ जाता है। आधा छोटा चम्मच काला नमक भी ले लेना है, नमक पहले से था तो नमक ज़्यादा नहीं लेंगे और सारी चीज़ों को मिलाना है। और अच्छा स्वाद के लिए हम इसमें डाल देना है कटा हुआ धनिया का पत्ता और हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ किया है। अगर आप तीखा ना खाना चाहें तो लाल मिर्च पाउडर को स्किप भी कर सकते हैं। तो ज़्यादा तीखा खाना हो तो आप थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ले सकते हैं। अगर तीखा नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह हमारी फीलिंग्स एकदम अच्छे से ज़बरदस्त चटपटी तैयार हो जाएगी। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम गैस की ओर बढ़ेंगे और गैस पर रख देंगे एक तावा गर्म करने के लिए। तावा अच्छे से जब गर्म हो जाए तभी हमें बनाना है, तो स्लो फ्लेम करके हमने तावा रख दिया है। तावा जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम लोग पराठे भी बेल लेते हैं। तो इस तरह मैंने देखिए एकदम छोटी सी गोली तैयार कर ली और आटा लगाते हुए हाथों में गोली तैयार कर लेनी है और थोड़ा थोड़ा आटा लगाकर अब हम इसकी कटोरी बनाएंगे। तो देखिए आपको इस बात का भी विशेष ध्यान देना है, जब आप कटोरी तैयार कर रहे हैं तो किस तरह करें जिससे हमारा फीलिंग्स बाहर ना निकले। तो आप देखिए किस तरह मैं कटोरी तैयार कर रही हूँ। देखिए साइड की तरफ अंगूठों की मदद से मैं इसे पतला कर रही हूँ, पर बीच में अभी भी ये मोटा है। इससे क्या होता है, हमारी जो फीलिंग्स हम डालेंगे बेलते समय बाहर नहीं निकलेगी, जो अक्सर होती है muli ke parathe बनाते समय। तो इस तरह से हमारा कटोरी बनकर तैयार हो गया है, साइड से पतला, बीच में थोड़ा मोटा है। तो अब हम इसमें फीलिंग्स भी भर लेते हैं। तो इस तरह फीलिंग्स हमें डाल देना है और मुंह को बंद कर देना है। तो पहले फीलिंग्स डालने के बाद हाथों से प्रेस करते हुए इसे अंदर की तरफ कर देंगे और बाहर वाला हिस्सा को ऊपर की तरफ ले जाएंगे। देखिए कुछ इस तरह से हाथों से प्रेस करते हुए फीलिंग्स को अंदर हमने कर दिया और साइड को अब हम बंद करेंगे। तो साइड को बंद करने के लिए इस तरह से मुट्ठी बनाना है। देखिए पहले आप फीलिंग्स को भर लीजिए, फिर हाथों को इस तरह से दबाते हुए हमें इसकी मुट्ठी तैयार कर लेनी है। अब मुट्ठी तैयार होने के बाद अब हम इसे इस तरह प्रेस करके आटा लगाकर हल्के हाथों से इसे बेलेंगे, पहले ऊपर की तरफ फिर घुमाते हुए साइड की तरफ। इस तरह एकदम पतली गोल पराठा बनकर हमारा तैयार हो जाता है। देखिए हमारा पराठा कितने अच्छे से बेल रहा है, बिल्कुल फट नहीं रहा है और पराठा भी बिल्कुल पतला बनकर तैयार होगा और फीलिंग्स भी हमने काफ़ी भरी है और बाहर बिल्कुल निकल नहीं रही है। तो अब अगर आप इस तरह से पराठे बनाएंगे तो आपके पराठे बिल्कुल फटेंगे भी नहीं और एकदम टेस्टी ज़बरदस्त बनने वाले हैं। देखिए हमारा पराठा एकदम अच्छे से बेलकर तैयार हो गया है। मैं आप इस आपको इसे दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा से ये बेला हुआ है और बिल्कुल फटा भी नहीं है और एकदम पतला मैंने बेला भी है।
तो देखिए मैं आपको उठा कर दिखाती हूँ। देखिए काफ़ी अच्छे से बेल चुका है। तो अब हम गैस की ओर बढ़ेंगे और चेक कर लेंगे हमारा तावा गर्म हुआ है कि नहीं। अगर तवा अच्छे से गर्म नहीं होगा तो पराठा चिपक जाएगा और अच्छे से घूमेगा नहीं और पलट भी हम नहीं सकते हैं। तावा जब अच्छे से गर्म हो जाए, फ्लेम को मीडियम स्लो करके हमें पराठे को रख देना है और दोनों साइड से पहले हम इसे सेक लेते हैं। और सेकने के बाद थोड़ा थोड़ा घी या तेल लगाकर हम इसे पका लेंगे। तो देखिए मैंने इसे पलट दिया है कुछ इस तरह से दूसरी साइड से भी। और अब हम इसमें लगा लेंगे घी या तेल। कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप खाते हो ले सकते हैं, या फिर आप सबसे अच्छा हो आप घी लगा लें तो और भी अच्छी बनकर तैयार होती है। थोड़ा थोड़ा घी लगाकर मीडियम फ्लेम में दोनों साइड से पलटते हुए सेक लेंगे। इस तरह हमारा सारा मूली का पराठा बनकर फटाफट तैयार हो जाएगा। तो आप इस तरह मूली का पराठा ज़रूर बनाएं। आशा करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी अगर पसंद आई हो लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करता है मैंने वीडियो अच्छी बनाई। अगर मैंने वीडियो अच्छी बनाई हो, रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो, चैनल को भी लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय भारत, जय हिंद, थैंक यू।